दोस्तों इंडियन मार्केट में जितना भी कार्स अवेलेबल है इसके अंदर काफ़ी सारा गियर बॉक्स का ऑप्शन आपके पास है, जैसे कि A M T, D C T, C V T, इस तरीके का गियर बॉक्स है। अब एक नया गियर बॉक्स इंट्रोड्यूस किया गया है hyundai venue के साथ। बेसिकली इसका नाम है I M T, यानी कि Intelligent Manual Transmission. इसका मेन फंडा जो है, इसके अंदर कोई भी क्लच नहीं है। दो पैडल आपको देखने को मिलेगा, एक है थ्रॉटलिंग का एंड एक है ब्रेक का। एंड जो मैनुअल ट्रांसमिशन जैसा होता है ऐसे ही होगा, सिर्फ आपको क्लच का जो झंझट है वो इसके अंदर नहीं है। ये बेसिकली जो गियर बॉक्स है, ये जो कार एंथुसियास्ट है, जो चलाने में, जो मैनुअल ट्रांसमिशन चलाने में जिसको अच्छा लगता है एंड क्लच दबाने में जिसको अच्छा नहीं लगता है, उसके लिए ये जो है बेसिकली है। इसके अंदर काफ़ी सारा सेंसर्स का इस्तेमाल किया है, काफ़ी सारा मीटर मतलब एक एल्गोरिदम का इस्तेमाल किया गया है, तब जाके ये जो टेक्नोलॉजी है ये प्रॉपर तरीके से काम करता है। तो आज हम लोग बेसिकली इस वीडियो में I M T के बारे में पूरा की पूरा डिटेल्सली बात करेंगे। अगर आप I M T car लेते हो तो आपका प्राइस जो है ये इंक्रीज होगा क्या नहीं, इसके अंदर क्या क्या कैसे सेंसर्स लगा हुआ है, कैसे ये काम करते हैं, पूरा की पूरा इस डिटेल्सली इस वीडियो में बात करेंगे। तो अगर आप digital pundit चैनल पर नया मेहमान हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ जो बेल आइकन देंगे उसको प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन बटन को ऑन कर लीजिएगा। इस तरीके का लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो आपका नोटिफिकेशन में मिलता रहे। आप हमें Facebook, Twitter, Instagram में भी फॉलो कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सोशल मीडिया का लिंक है, वहाँ पे जाके आप फॉलो, लाइक, सब्सक्राइब जो भी कुछ करना है बाद में कर लेना। आप इस वीडियो को देखते रहिए। दोस्तों कुछ कार एंथुसियास्ट ऐसा भी है मेरी तरह जो ऑटोमेटिक गियर बॉक्स को पसंद नहीं करते, ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन जो कार में होता है वो पसंद नहीं करता है। जैसे कि सी बी टी होगा, ये काफ़ी एडवांस ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है। इसके अंदर जो झटका है गियर बॉक्स का, जैसे कि डी सी टी में होता है डुअल क्लच ट्रांसमिशन, या सॉरी ए एम टी में होता है ऑटोमेटिक मैनुअल ट्रांसमिशन, इसके अंदर जो झटका आपका फील होता है सी बी टी गियर बॉक्स में ऐसा झटका आपको फील नहीं होता है। डी सी टी भी एक मैनुअल जो ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है, इसके अंदर कोई भी गियर आपको चेंज करने का जरूरत नहीं होता है। वो चीज़ जो है मेरे को पसंद नहीं आता है, काफ़ी सारा लोगों को पसंद नहीं आता है। एंड कुछ लोग ऐसा भी है मैनुअल पसंद आते हैं लेकिन क्लच का झंझट जो है उसको पसंद नहीं आता है। तो इसके लिए बेसिकली I M T technology है। इसके अंदर आपको सिंपली गियर को चेंज करना है एंड आपका जो आर पी एम है वो मैच होगा एंड गियर जो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। जो क्लच है ऑटोमेटिकली एंगेज होगा। इसके अंदर ऑटोमेटिक एक क्लच दिया हुआ है, इसके लिए आपको मैनुअली प्रेस करने का जरूरत नहीं है। असली मुद्दे की बात है ये काम कैसे करता है। इसके अंदर कोई भी क्लच पेडल तो नहीं रहता, फिर क्लच जो है वो एंगेज कैसे होता है। बेसिकली इसके अंदर जो है इसका जो गियर लीवर होता है इसके अंदर एक इंटेंशन सेंसर है। जब भी आप उस सेंसर को टच करेंगे तो इलेक्ट्रिकली जो है आपका जो क्लच जो है वो एंगेज हो जाएगा, तब जाके आप जो है गियर चेंज कर सकते हो। ये जो सेंसर है ये बेसिकली एक लाइट सेंसर जैसे कि होता है, अप्रोक्सीमिटी सेंसर फोन के अंदर जैसे कि होता है। तो इंटेंशन सेंसर जो होता है, जब आप इस इंटेंशन से उस गियर बॉक्स में हाथ रखेंगे कि उसको गियर को आपको वन टू टू, टू से थ्री या डाउन शिफ्ट कुछ भी करना है, जो भी आप करेंगे पहले जब आप टच करेंगे तो क्लच जो है एंगेज हो जाएगा। सिंपल आप उसको मैनुअली ट्रांसमिशन जो है उसको डाउन कीजिए या अप कीजिए तो आपका जो आर पी एम है, यहाँ पे और भी एक टेक्नोलॉजी है आर पी एम। आर पी एम जो है वो बेसिकली बढ़ाया जाएगा या कम किया जाएगा। अब जितना भी throttle दे, जैसे कि आप नंबर फोर्थ गियर पे है तो वहाँ से डायरेक्टली आप नंबर वन या टू पे एंगेज कर दिया, तो यहाँ पे क्या होगा, जो कार का जो इंजन है अगर आर पी एम को बढ़ाया नहीं जाएगा तो यहाँ पे बेसिकली क्या करेगा, काफ़ी सारा लैग होगा या प्रॉब्लम होगा। तो इसीलिए क्या होगा, सिंपली आर पी एम जो है उसको बढ़ाया जाएगा एंड दूसरा जो ट्रांसमिशन है स्पीड को सेम रखने की कोशिश करेंगे। ये गियर बॉक्स है, इसके अंदर काफ़ी धांसू टेक्नोलॉजी है। अब क्लच एंगेज एंड डिसएंगेज कैसे होता है, सिंपली आप प्रेस करते हो तब इलेक्ट्रिकली एक वहाँ पे एक कंट्रोल होता है, सी एस सी होता है, जिसके थ्रू सब कुछ कंट्रोल होता है। उसके पास ये मैसेज जाता है कि यहाँ पे ये टच किया, सिंपली वो क्लच को जो इलेक्ट्रिकली हाइड्रोलिक एक प्रेस है, वहाँ पे पावर है, मोटर्स है, उसको एंगेज कर देता है। Then वो जो गियर बॉक्स है उसके अंदर सिंपली क्लच जो है गियर बॉक्स एंड इंजन से वो अलग हो जाता है। बेसिकली क्लच अलग, क्लच एंगेज होने के बाद सिंपली आप ट्रांसमिशन कर देते हो। उसी वेरी लिटिल टाइम पे जब आप एंगेज करते हो, हाथ देते हो, सिंपली वो जो है एंगेज हो जाता है। आप गियर पुल करते हो एंड कौन सा गियर में पुल किया उसके हिसाब से ये जो सी एस सी है ये आर पी एम भी सेट करता है, क्योंकि आर पी एम अगर आप सेट नहीं करेंगे तो इंजन जो है वो लैग करेगा। तो यहाँ पे ये जो है एक काफ़ी स्मूथ आपका एक ट्रांसमिशन देखने को मिलेगा। सिंपली यही है I M T. India में इसका फर्स्ट इंट्रोडक्शन हुआ था ऑटो एक्सपो में एंड फाइनली इसको लॉन्च कर दिया hyundai venue ने। अब I M T जो ये है hyundai venue के अंदर आ चुका है, तो twenty thousand to thirty thousand इसके अंदर आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। मेरा हिसाब से ये जो चीज़ है इसके लिए पे करना सही नहीं रहेगा, क्योंकि जो सी वी टी गियर बॉक्स होता है उसके अंदर जो पैडल शिफ्टर रहता है वो इससे बढ़िया रहता है, क्योंकि पैडल शिफ्टर में भी कुछ लोगों को शायद मज़ा नहीं आता, फिर भी पैडल शिफ्टर में उसको मतलब इस हाथ से उसको चेंज करने उसको सही लगता है। तो जिसको भी जैसा भी है वो अपना प्रोस्पेक्ट आप सोच सकते हो। सिंपली जो टेक्नोलॉजी के बारे में आपको बताना था वो सिंपली आपको बता दे, यही है एक सिंपल सा वीडियो। इसके अंदर कोई भी चीज़ नहीं, ये एक सेंसर है, उसको आप जब भी उसके ऊपर आप हाथ रखते हो सेंसर एंगेज होता है, वहाँ पे इलेक्ट्रिकली जो कंट्रोल होता है उसके पास सेंसर का बेसिकली एक सिग्नल जाता है, वहाँ से जो है क्लच को एंगेज किया जाता है। फिर आप जब ट्रांसमिशन करते हो आर पी एम मीटर set किया जाता है एंड सिंपली जो है आपका ट्रांसमिशन स्मूथली हो जाता है, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होता है। तो I hope video जो है आपके लिए थोड़ा सा भी मतलब इन्फॉर्मेटिव रहा एंड आपको अच्छा लगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को आपके जो फ्रेंड्स है उसके साथ पहले शेयर कर दीजिएगा एंड इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you for watching this video, keep sharing, keep watching Digital Pundit.